श्योपुर कलेक्टर संजय कुमार का लक्ष्य है कि इस बार ज्यादा से ज्यादा हो मतदान, जिससे जिले में नया रिकॉर्ड हो सके कायम। खबर श्योपुर से है, जहां 17 नवंबर को होने जा रहे विधानसभा चुनावों की तैयारियों को लेकर कलेक्टर संजय कुमार रोज मतदान केंद्रों और चेकिंग पॉइंटों का भ्रमण कर रहे हैं और मतदाता जागरूकता कार्यक्रम हर ब्लॉक में करवा रहे हैं। ग्रामीण अंचल में निवासरत आदिवासी बस्तियों में शॉर्ट फिल्म भी शूटिंग करवाई जा रही है, जिससे कि मतदाता जागरूक हो सके। हमसे बात करते हुए कलेक्टर संजय कुमार ने बताया कि इस बार कोई भी मतदाता वोट डालने से वंचित ना रहे जाए, इसके लिए मतदाता सूची को अच्छे तरीके से सुधार कर लिया गया है और दोनों विधानसभा के सम्मानीय मतदाताओं को समझाया जा रहा है कि बिना डर, भय, दबाव और लालच में ना पड़कर स्वतंत्र रूप से मतदान करें। इस बार कुछ मतदान केंद्र पर तो 100% मतदान का लक्ष्य रखा गया है। स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को जिम्मेदारी दी गई है। जिले के सभी चेकिंग नाकों पर विशेष निगरानी और सभी मतदान केंद्रों पर शांतिपूर्वक मतदान हो सके, इसके लिए कड़ी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर लिए गए हैं। संवाददाता अमित श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
क्या संदेश है सर जिले वासियों के लिए? आप चुनाव संबंधी क्या कहना चाहते हैं?
चुनाव के बारे में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्वक मतदान लक्ष्य होगा और उसके लिए चुनाव आयोग की ओर से सारी तैयारियाँ चल रही है और अभी हम लोगों की मीटिंग और ट्रेनिंग आदि सब हो गई है। सारे रिसोर्सेस जो साधन है वो हम लोगों ने जुटा लिए हैं और पूरी तरह से जिला तैयार है दोनों विधानसभा में चुनाव के लिए। लोग आश्वस्त रहें। लक्ष्य हमारा यही है कि कोई भी परिवार, कोई भी व्यक्ति, कोई भी गांव, टोला, पाड़ा, मंजिला ऐसा ना हो जो किसी के दबाव में अपने मन का वोट न करे या वोट करे ही नहीं। ये हमारे लिए निश्चित तौर से एक चुनौती भी है। हालांकि इस ज़िले में इतिहास शांतिपूर्वक मतदान का रहा है तो आ, कोई उस प्रकार का की चुनौती नहीं है, लेकिन फिर भी आ, हर चुनाव अपने आप में महत्वपूर्ण है और उसको हम चुनौती के तौर पे ही लेते हैं। इस बार हम लोग वोटर्स टर्नआउट को पे काफ़ी ध्यान दे रहे हैं और इसके लिए अभी मतदाता सूची को बहुत अच्छा करेक्ट किया है। कोशिश किया है कि इसमें एक भी मतदाता जो उस गांव में नहीं रहता, किसी कारण से उसकी डेथ हो गई है या उसकी शिफ्टिंग हो गई है, तो वो उसमें ना रहे, उसको हटा दिया जाए। और साथ में अगर कोई अठारह वर्ष या उससे ऊपर उम्र का बंदा है, उसकी आयु हो गई है, तो उसका नाम जोड़ लिया जाए। तो बहुत ही करेक्ट मतदाता सूची बनाया है। अभी भी अवसर है, जो लोग छूट गए हैं, अभी एसएसआर हुआ है, अभी भी अगर कोई छूट गया है तो अपना मतदाता सूची में नाम देख ले। अगर बीएलओ आपके गांव में है, बीएलओ से संपर्क करके और देख लें कि आपका नाम जोड़ दिया गया है, जुड़ा हुआ है, और नहीं जुड़ा हुआ है तो अब भी जो जुड़वा सकते हैं। चुनाव की घोषणा होने के थोड़े दिन आगे तक जुड़वा सकते हैं। तो सबसे अपील करूंगा कि नाम जुड़वा लें और अधिक से अधिक वोट करें।
वोटर्स टर्नआउट ज़िले का अच्छा रहा है, वैसे भी 78 परसेंट लोगों ने पिछली बार विधानसभा में वोट दिया है। इस बार हम लोगों ने लक्ष्य रखा है कि ज़िले का वोटिंग परसेंटेज 85 परसेंट हो जाए, जो बहुत ही अच्छा कहलाता है, क्योंकि स्टेट का जो लास्ट एवरेज है वो 75 परसेंट का है और हम लोग 85 78 तो ऑलरेडी है 85 ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये भी कोशिश कर रहे हैं, ये एक नया लक्ष्य, एक नया नवाचार चुनाव में भी हम लोगों ने लिया है और वो लक्ष्य ये है कि हम 50 ऐसे बूथ पे काम कर रहे हैं जिसमें हम सेंट परसेंट वोट कराने का लक्ष्य लिया हुआ है कि वहाँ पे जितने भी मतदाता हैं सभी वोट करें। तो उसके लिए भी कुछ चीज़ें जो उन गाँव के वोटर लिस्ट की करेक्शन का प्रोसेस पे ज़्यादा ध्यान दिया है और साथ में अब वहाँ पे स्वीप की एक्टिविटी करेंगे, लोगों से वन टू वन बात करेंगे, वहाँ पे बूथ अवेयरनेस ग्रुप को अच्छा सशक्त करेंगे और कोशिश करेंगे कि वहाँ पे हमारे 50 बूथ पे सेंट परसेंट, शायद ये पूरे देश के इतिहास में शायद पहली बार होगा अगर हम लोग कर सके तो, और बट ये एक महत्वाकांक्षी लक्ष्य लिया है।